आज 18th December 2022 और आज local newspapers में advertisement आई है दिल्ली पुलिस की तरफ से for senior citizens जिनकी age 60 and above है कि वो अपने आपको पुलिस के ताथ register करवा सकते हैं मुवाइल एफ है और website दी हुई है और बताय गया है कि अधी आप register कर लेते हैं तो आपको फायदे क्या मिलने वाले बीट कॉंसेबल द्वारा regular contract रखा जाएगा सुरक्षा उपायों पर आपको advice दी जाएगी घ्रेलू जो आपके servants हैं उनका police verification अच्छी निगरानी के लिए एक identity card अलग से दिया जाएगा और local police आपके साथ coordinate रखेगी आपकी सुरक्षा मुहिया करवाने के लिए और phone पर आपको continuous regular basis पर आप से contact किया जाएगा senior citizens के help line 1291 और police assistance 112 है हम दिल्लीpolis.gov.in की website पर हैं हमने services को click किया और नीचे है senior citizens restoration रस्टर एजे senior citizen हमें दो options मिलते हैं जो अकेले या spouse के साथ रहने हैं और एज उनकी सक्ष्टी से उपर है या 60 है और दूसरा जो रहे तो family members के साथ रहने हैं लेकिन daytime में वो अकेले रहते हैं हमने first option को click कर दिया और किया register mobile number लिखा हमारे mobile पर OTP आया six alpha numerical हमने किया उसको submit और ये एक registration form खुल गया हमने नाम लिख दिया जेनरल लिख दिया address लिख दिया और district position हमें drop down से उठाने नहीं दे रहा email लिख दिया mobile number लिख दिया और हमें retirement का year भी लिखने का मौका नहीं मिल रहा है retired form लिख दिया आधार अमर लिख दिया spouse name उसका date of birth और wedding date हमने लिख पा रहे है number of children drop down से उठाया और family है joint separate together health में drop down मिल रहा है normal satisfactory below normal हमने लिख दिया satisfactory और last police visit हमें लिखने का मौका यहां पर नहीं मिल रहा है हम कुछ भी लिख नहीं पा रहे है residing alone only with spouse not with family हमने relative का नाम लिख दिया उनका reason हम select नहीं कर पा रहे है address लिख दिया और contact number domestic help part-time driver part-time और watchman none हमारी personal watchman नहीं है लेकर society का watchman है वो हम फिर भी इसको none ही लिखेंगे tenant none और इसको किया submit please enter as और हम as नहीं लिख पा रहे हैं तो friends आज हम अपना registration complete नहीं कर पाएं लेकिन जब हम next time करेंगे तो हमारे सामने दिक्कत यह होगी कि हमारा mobile number और date of birth सेम होने के कारण वो कहेगा कि already आप registered हैं हमें next time फिर एक बार अपना mobile number और date of birth किसी दूसरे senior citizen की डालनी होगी तभी हम वो senior citizen का restaurant करके आपको दिखा पाएंगे करेंगे करेंगे